नमस्कार दोस्तों, tiwary classes में आपका स्वागत है। मीरा के पद, इस टॉपिक पर हम लोग मीरा के कुछ प्रमुख पदों का सप्रसंग व्याख्या को देख रहे हैं। तो आज का जो हमारा पद है वो है म्हारो तो girdhar gopal दूसरों णाँ कूयाँ। तो इसका सप्रसंग व्याख्या को इस वीडियो में देख लेंगे। तो पहले इस पद को समझ लेते हैं कि इसमें मीरा कहना क्या चाहती है। तो पहला जो लाइन है, म्हारो तो girdhar gopal दूसरों णाँ कूयाँ। म्हारो मतलब मेरे, तो मेरे तो सिर्फ गिरधर गोपाल ही हैं। अर्थात गिरधर गोपाल किसको बोला जा रहा है? श्री कृष्ण को बोला जा रहा है, है ना। और उसको गिरधर क्यों कहा गया? कहे कि हम लोग जानते हैं कि श्री कृष्ण क्या किए थे, गोवर्धन पर्वत को धारण किए थे। तो गिरधर अर्थात गिरी पर्वत को धारण करने वाला, इसलिए उनका नाम क्या है, गिरधर, है ना। तो मीरा कहती है कि मेरा तो सिर्फ गिरधर गोपाल ही है, दूसरा ना कूयाँ, अर्थात मेरा कोई दूसरा नहीं है, जो कुछ है वो सिर्फ श्री कृष्ण ही है। आगे कहती है दूसरों ना कूयाँ साधाँ सकल लोक जूयां, अर्थात मैं सारे लोक को, सारे संसार को क्या कर लिया है, उसमें जूयां अर्थात खोज लिया है, लेकिन कहीं कोई नहीं है, मेरा जो कुछ है वो श्री कृष्ण ही है। वैसे वो कहती है आगे, भाया छांडिया, अर्थात अपने भाई को क्या कर दिया, मैंने छोड़ दिया। बंधिया छाड़िया, है ना, दोस्तों को छोड़ दिया। संगा सुया, संगी साथियों को भी क्या कर दिया, छोड़ दिया। अर्थात मैंने भाई बंधु संगी साथी सबको छोड़ दिया। साधाँ ढिग बैठ बैठ, साधा अर्थात साधुओं के साथ बैठ बैठ, माने साधुओं के संगति के कारण लोक लाज खूयाँ, है ना, जो लोगों में प्रचलित है लोक लाज, तो मैं तो वो सब खो दी हूँ, है ना। लेकिन मुझे इस बात का कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि मुझे साधुओं की संगति अच्छी लगती है। भगत देखिया राजी होइया जगत देखिया रूयां, अर्थात भक्तों को देखकर, है ना, भक्तों को देखकर क्या हुआ, मन राजी होइया अर्थात खुश हुआ, और जगत देखिया रूयां अर्थात जब दुनिया को देखती हूँ तो मुझे रुलाई आती है, है ना। असुवाँ जल सींच सींच प्रेम बेल बूयां, असुवाँ जल सींच सींच अर्थात आंसुओं का जल से सींच सींच कर मैंने क्या किया, तो प्रेम रूपी बेल को बोया, है ना। बेल अर्थात लताओं को, तो जिस तरह से पानी देकर या पानी से सींच सींच कर क्या होता है, लताओं को क्या होता है, बोया जाता है या उसको बड़ा किया जाता है, तो उसी तरह से मैं अपने आंसुओं का जल से सींच सींच कर अपने उस प्रेम रूपी बेल को बड़ा किया। दध मथ घृत काढ़ लया डार दया छुया। दध मथ अर्थात दही को मथ कर, है ना। आप जानते हैं कि दही को मथ कर उससे हम लोग क्या निकालते हैं, मक्खन निकालते हैं, है ना। तो यही बता रही है कि दही को मथ कर घृत काढ़ अर्थात घी को निकाल लेकर या फिर मक्खन को निकाल लिया और क्या किया, लया मन लिया, है ना, और डार दया छुया अर्थात जो छाछ है, छुया, है ना, तो जो छाछ है उसको जैसे लोग क्या करते हैं, गिरा देते हैं, अर्थात जो मेन चीज़ है उसको लोग ग्रहण कर लेते हैं और जो अनावश्यक चीज़ है उसको क्या करते हैं, परित्याग कर देते हैं। अर्थात मीरा यहाँ पे कहना चाहती है कि मेरे लिए जो प्रिय है वो तो श्री कृष्ण है, बस मैं उसी को ग्रहण करना चाहती हूँ और बाकी दुनिया मेरे लिए तो उस छाछ के तरह है जिसको मैंने छोड़ दिया है। आगे कहती है राणा विसरो प्यालो भेजिया। राणा अर्थात जो उनके देवर का नाम है ना, तो उनका देवर तो एक बार विष का प्याला भी भेजे, तो क्या कहती है, पिय मगन हुआ, तो मैं तो उसे भी मगन होके पी ली, लेकिन क्या है कि उस जहर का भी असर मुझ पर नहीं हुआ, क्योंकि मेरे ऊपर तो श्री कृष्ण का सहारा है, है ना। मीरारी लगन लग गया हो ना हो जो हुआ, अर्थात मीरा कहती है कि मुझे तो श्री कृष्ण की लगन लगी हुई है, है ना, अब जो होना है होगा, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, है ना। तो ये हो गया आपका ये पद, है ना। अब इसका एक बार हम लोग विधिवत सप्रसंग व्याख्या को देख लेते हैं। तो प्रसंग का अगर बात करें तो मीराबाई द्वारा रचित इस पद में कवयित्री ने अपने आराध्य कृष्ण के प्रति अपने अनन्य निष्ठा और आस्था व्यक्त करते हुए संसार और उसके सुख भोगों का तिरस्कार किया है। उसने अपने देवर राणा के संदेशों तथा धमकियों की भी परवाह नहीं की है। व्याख्या को अगर देखते हैं तो मीराबाई कहती है कि मेरा तो एकमात्र संगी साथी प्रियतम केवल गोवर्धन पर्वत को धारण करने वाले श्री कृष्ण हैं। मैंने संसार का चप्पा चप्पा छान मारा, मुझे उनके समान अपना हितैषी कोई न मिला।
अब मैंने माया, मोह, लोभ, लालच सब प्रकार के पारिवारिक बंधनों को, भाई बंधुओं और परिवारजनों को छोड़ दिया है। मैं हर प्रकार के बंधनों से मुक्त हूँ। मैंने साधु संतों को अपना संगी बना लिया है, उन्हीं के साथ रहती हूँ। सत्संगति में सारा समय बीतता है, जिससे मुझे अपार सुख, शांति और संतोष मिलता है। अतः मैंने कुल की लाज, राज परिवार की मर्यादा सब कुछ त्याग दी है। भक्तों का संग मुझे सुख देता है, वहीं सांसारिक संबंध, भोग विलास आदि मेरे लिए कष्टकारक है। जिस प्रकार कोई माली स्वच्छ शीतल जल से बेल सींचकर बड़ा करता है, उसी प्रकार मैंने आंसू बहा बहा कर कृष्ण के प्रति अपनी प्रेम की बेल को पल्लवित कर लिया है। जिस प्रकार दही मथने वाली दही को मथ कर मक्खन निकाल लेती है और छाछ को त्याग देती है, उसी प्रकार मैंने तपस्या, भक्ति और साधना के द्वारा भगवान के प्रेम रूपी सार को पा लिया है और सांसारिक माया मोह रूपी छाछ को निरर्थक समझ उसे परित्याग कर दिया है। मेरे देवर राणा जी ने मुझे कुल मर्यादा तथा परिवार की प्रतिष्ठा का शत्रु समझ दंड के रूप में विष का प्याला भेजा था। मैंने उसे भी प्रभु का प्रसाद समझकर पी लिया और प्रभु की भक्ति में इतनी लीन रही कि विष का प्रभाव भी न पड़ा। मेरा तो एकमात्र प्रिय गोपाल है और उसी से मेरी लगन लगी हुई है, मैं उसे छोड़ नहीं सकती। इसके लिए मुझे जो भी दंड मिले, जितनी भी निंदा हो, यहाँ तक कि मृत्यु भी आ जाए, मुझे उसकी चिंता नहीं। मैं सब सहने को प्रस्तुत हूँ, पर भगवान की भक्ति त्याग नहीं सकती। तो ये था सप्रसंग व्याख्या। अब अगर विशेष का बात करें तो दो तीन पॉइंट विशेष में लिख सकते हैं, जैसे अनन्य भाव का प्रेम, है ना, वैसे ही प्रेम की तन्मयता या एकाग्रता, है ना, और लोक लाज की चिंता तक नहीं, यद्यपि राजवंश की पुत्री और कुलवधु थी। तो ठीक है, तो इस प्रकार आज के इस वीडियो में इतना ही। बहुत जल्द मीरा के किसी दूसरे पद का सप्रसंग व्याख्या लेकर आएंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर कर सकते हैं। साथ ही अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। इस वीडियो में मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।